नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त Vijay Purohit, maths educator, Apex classes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। अभी आप लोग बहुत अच्छा रिस्पॉन्स कर रहे हैं, वेरी गुड। आप लोग इसी ढंग से पढ़ते जाएं। हम अभी बहुत ही मजेदार टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं, Differentiation, अवकलन। आज उसी का हम नेक्स्ट मजेदार पार्ट डिस्कस करने जाएंगे, जिसमें आप कई नई बातें सीखने वाले हैं। लॉगरिथमिक Differentiation, लघुगणकीय अवकलन। तो देखते जाएं ध्यान से। अब यहां पर मेन कॉन्सेप्ट जो सीखने का है वो ये देखें। यदि मैं आपसे कहूं y बराबर x पावर x, तो कई बच्चों के दिमाग में ख्याल आ रहा होगा सर बड़ा आसान सा काम है, हम जानते हैं y बराबर x पावर n, तो dy by D x क्या होता है, n x की पावर n माइनस वन। तो यहां पर भी Differentiation करना है तो हम क्या लिख देंगे, dy by D x बराबर x, x की पावर x माइनस वन। गलत हो जाएगा। कारण हमारी कंडीशन क्या है, यहां पर n क्या चीज है, कांस्टेंट, अचर है, लेकिन इस जगह x अचर नहीं है, इसका मतलब ये कॉन्सेप्ट फेल हो जाएगा। समझ गए? तो दिमाग में आता अब क्या करें, तो ऐसी कुछ कंडीशंस हैं जब भी कभी एक फलन की घात में फलन दिया हो, कुछ अलग-अलग कंडीशंस हैं, उन कंडीशंस को मैं आपसे डिस्कस करता हूं कि कब मुझे लॉग लेना है और कब नहीं लेना है, साधारण तरीके से अवकलन करना है। तो वन बाय वन हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले टाइप वन, जब हमें फलन की घात में फलन दिया हो, क्या मतलब हुआ, y बराबर fx की घात में gx दिया हो। टाइप टू, जब हमें तीन या तीन से अधिक फलनों का गुणन दिया हो, तीन या तीन से अधिक फलनों का गुणन दिया हो, कैसे, y बराबर f1x, f2x, f3x, f4x, इस तरीके से चार फलनों का गुणा दे दिया। जैसे मैं कह दूं y बराबर sin x, sin 2x, e power x, cot square x, चार फलनों का गुणा दे दिया, तो हम दोनों तरफ लॉग ले लेंगे। तीसरी टाइप आती है जब हमें तीन या तीन से अधिक फलनों का गुणा तथा भाग दिया हो, जब हमें तीन या तीन से अधिक फलनों का गुणा तथा भाग दिया हो। ये देखिए टाइप थ्री है, मीन्स गुणन भी दिया और भाग भी दिया। Y equal to f one x into f two x upon f three x f four x. दो फंक्शन ऊपर आ गए, दो फंक्शन नीचे आ गए। ऐसी जब भी कंडीशंस होती हैं, जब ये तीन तरह के विशेष प्रकार की कंडीशंस हो तो हम क्या करेंगे, दोनों तरफ लॉग लेंगे। लॉग लेकर सरल करते हैं, फिर उसका अवकलन करते हैं। कैसे अटेंड करना है देखते जाएं। मैं one by one questions attend करता हूं, ध्यान से समझें। टाइप वन, जब फलन की घात में फलन दिया हो। देखिए गौर से, क्वेश्चन नंबर वन लेता हूं। सबसे साधारण सवाल, y बराबर x की घात x। अब यहां पर इधर भी वेरिएबल x और पावर भी वेरिएबल x, फंक्शन की पावर फंक्शन है। हम दोनों तरफ लॉग लेंगे तो क्या होगा, log y बराबर log x की पावर x। यहां आपको बराबर लिखना है कि दोनों तरफ log लेने पर, अब हम जानते हैं log m की पावर n क्या होता है, n log m होता है। तो यहां पर हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, log y बराबर x into log x। अब यहां पर देखिए दो अलग अलग फंक्शन हो गए, एक फंक्शन x, दूसरा हो गया log x। सिंपल सा अवकलन कर लेते हैं, तो ध्यान से देखते जाएं। Log y का अवकलन क्या हो जाएगा, one upon y into d y upon d x. अब यहां पर कुछ स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होती है, एक चीज दिमाग में सेट कर लें, साइन एक्स का अवकलन क्या होता है, कॉस एक्स। यदि मैं आपसे कहूं साइन वाई का अवकलन क्या होगा, तो हम क्या लिखेंगे, cos y into d by d x of y. वो भी हमें करना पड़ता है। तो आपके दिमाग में ख्याल आएगा सर साइन एक्स के केस में तो ऐसा नहीं किया। ध्यान से देखें, जैसे साइन एक्स है तो साइन एक्स का अवकलन क्या हुआ, कॉस एक्स। फिर एक्स का अवकलन करेंगे तो d by d x of x क्या होता है, वन, इसलिए साइन एक्स का अवकलन केवल कॉस एक्स रह जाएगा। लेकिन यदि मैं कह दूं साइन वाई है तो साइन वाई का अवकलन कैसे करेंगे, cos y into d by d x of y, तो dy by d x से गुणा कर देंगे। जिसके साथ वाई लगा है साधारण उसका अवकलन कर दीजिए और dy by d x से गुणा कर दीजिए। यहां पर मैं आपसे पूछूं log x होता तो log x का अवकलन क्या होता है, one upon x. Log y का अवकलन क्या होगा, one upon y into d by d x of y, means d y by d x से हम गुणा कर देते हैं।
अब दूसरी तरफ u इंटू we लगा देते हैं, first as it is differentiation of second, तो x इंटू log x का अवकलन one upon x plus second as it is differentiation of first, x का अवकलन क्या हो गया, वन हो गया। अब dy by D x चाहिए, तो dy by D x बराबर क्या हो जाएगा, y इंटू x से x गया तो वन प्लस log x, तो dy upon D x बराबर y का मान रख देता हूं, y का मान क्या होगा, x power x into one plus log x। इस प्रकार से हमने x की घात x का अवकलन कर दिया। अब कई बार हम लोग उत्तरमाला में देखते हैं, आंसर की में देखते हैं, तो हमें ये आंसर मिलता ही नहीं, इसको एक अनदर फॉर्म में कन्वर्ट किया हुआ होता है। तो वो टाइप भी आपको समझा देता हूं। X power x into one plus log x दिया हुआ है। अब देखते जाएं, मैं इसमें लिख देता हूं वन बराबर log e e रखने पर वन की जगह हम क्या लिख देते हैं, log e आधार e। तो यहां पर क्या हो जाएगा, अभी अभी आपने देखा था यहां पर क्या लिखा था, dy by D x बराबर x power x into one plus log x। इस वन की जगह मैं क्या लिखना चाहूंगा, log e आधार e। अब यहां देखें ध्यान से, <clears throat> वन की जगह लिख दें तो हमें क्या मिल जाएगा, dy by D x बराबर dy upon D x बराबर x की पावर x, वन की जगह लिख देता हूं log e आधार e plus log x x। हम जानते हैं log m plus log n, तो यहां लिख देते हैं log m plus log n is equal to log of m n, ये होता है। तो इसका मतलब dy by D x का अन्य रूप क्या प्राप्त हो गया, x की घात x into log e e x। ये हमें इसका उत्तर प्राप्त हो गया। क्लियर? नेक्स्ट इसी तरह का एक क्वेश्चन और ले लेते हैं। अगर हमें कहा जाए y बराबर sin x की पावर में tan x ले लिया हमने, y बराबर sin x की पावर tan x, same function की पावर में फंक्शन है, दोनों तरफ log लेना पड़ेगा तो log ले लेते हैं। log लेने पर ये बन गया log y बराबर log sin x की पावर में tan x। अब हम जानते हैं log m की घात n क्या होता है, n log m होता है, तो ये बन जाएगा log y बराबर tan x into log sin x।
अब यहां पर दो चीजों का मिक्सचर है। Number one, u into v से गुणा करना, गुणन का अवकलन, और दूसरी बात चेन रूल का भी यूज आ रहा है। कैसे आ रहा है ध्यान से देखें। अब यहाँ log y है, log x होता तो हम लिखते हैं वन अपॉन एक्स, तो log y को क्या लिखेंगे, one upon y into d y upon d x बराबर ये हो गया टेन एक्स, तो पहले लिख देंगे टेन एक्स। अब log sin x का अवकलन तो क्या कर देंगे, log यहां से चले मिला log, तो one upon sin x into cos x plus log sin x as it is, ये हो गया log sin x into differentiation of tan x, tan x का अवकलन क्या होगा, sec स्क्वायर x। बस हो गया काम। अब यहां पर मैं लिख सकता हूं dy upon D x बराबर y इंटू, अब ये tan x है और cos अपॉन sin क्या बन जाएगा, cot, तो मैं लिख दूंगा tan x into cot x plus log sin x into sec square x। ये हमारा रिजल्ट आ गया। अब हम इसमें एक कलाकारी और कर सकते हैं, y का मान रख देते हैं, तो यहां पर रिजल्ट क्या मिल जाएगा, dy upon D x बराबर y का मान कितना है, sin x की पावर tan x, sin x की पावर tan x, और यहां पर tan x into cot x क्या हो गया, one plus log sin x into sec square x, तो हम लिख देंगे log sin x into sec square x। ये इसका फाइनल रिजल्ट आ गया। तो मेरे ख्याल से इस तरह के प्रश्न अब आपको अटेंड करने आ गए होंगे। अब हम चलते हैं टाइप टू में। टाइप टू क्या कहता है, जब तीन या तीन से अधिक फलनों का गुणन दिया हो। तो देखिए टाइप टू, प्रश्न देखते ही आपको समझ में आ जाना चाहिए कि मुझे ये टेक्निक लगानी है। यहां देखें, जैसे मुझे सवाल दे दिया y बराबर sin x into sin two x into sin three x into sin four x, चार फलनों का गुणा दिया है और मुझे कहा गया है इसका अवकलन कीजिए। तो आपके दिमाग में आएगा सर आपके पास एक मशीन है जो एट ए टाइम एक ही का Differentiation करती है, तो तीन को रोक लीजिए, चौथे का अवकलन कर लो, फिर अगले तीन को रोको, चौथे का अवकलन करो, लेकिन बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। लॉग की सहायता से इस तरह के प्रश्न हम बहुत आसानी से कर लेते हैं। कैसे करना है वो ध्यान से देखें। सबसे पहला काम, दोनों तरफ लॉग लेने पर तो लॉग y बराबर हम लिख देंगे log of sin x into sin two x into sin three x into sine four x. अब हम जानते हैं log m into n क्या होता है, log m plus log n, तो वो कॉन्सेप्ट इधर लगा देते हैं। Log m into n is equal to log m plus log n। यहां मिल जाएगा log y बराबर, ये हो जाएगा log sin x plus log sin 2x plus log sin 3x plus log sin 4x। अब यहां थोड़ा सा ध्यान दें, Differentiation करना स्टार्ट करते हैं। One upon y into d y upon d x is equal to log sine x है तो हम लिखेंगे one upon sine x into cos x plus log sine two x है तो ये हो जाएगा one upon sine two x into cos two x into two plus log sine three x, तो हम लिख देंगे one upon sine three x into cos three x into three plus log sine four x, तो हम लिख देंगे one upon sine four x into cos four x into four. ये इसका कंप्लीट पार्ट आएगा। Dy by D x बराबर this part into this part plus this plus this. अब देखिए गौर से, cos अपॉन साइन क्या बन जाता है, कॉट। यहां पर cos 2x बटा sin 2x क्या बन जाएगा, cot 2x into two, ये बन जाएगा 3 cot 3x और ये वाला पार्ट बन जाएगा 4 cot 4x। तो हमारे पास में मिल गया dy upon D x बराबर y into, तो dy upon d x is equal to y into, देखिए सबसे पहले cos बटा sin क्या मिल रहा है, cot, ये two into cos upon sine two cot two x, तो हम लिखेंगे cot x plus two cot two x plus three cot three x plus four cot four x. ये देखते जाएं जो पिछली वाली स्लाइड थी, cos upon sine, cos two x upon sine two x, cos three x upon sine three x, cos four x upon sine four x into four. अब हमें y का मान रखना है, y का मान है sine x, sine two x, sine three x, sine four x, तो हम y का मान रख देते हैं dy upon d x बराबर sine x into sine two x into sine three x into sine four x. ये हम मान रख देते हैं और अंदर की तरफ क्या आ जाएगा, cot x plus two cot two x Cot x plus two cot two x plus three cot three x plus four cot four x. ये आ गया इसका फाइनल रिजल्ट। तो जब हमें तीन या तीन से अधिक फलनों का गुणा दिया हो तो इस प्रकार से हम उसको अटेन कर सकते हैं। इसी तरह का एक प्रश्न और लेते हैं, ध्यान से समझने की कोशिश करें। क्वेश्चन नंबर टू, y बराबर मैं ले लेता हूं साइन इनवर्स x, x की पावर फाइव, फिर ले लेता हूं मैं e की पावर सेवन एक्स, और एक फंक्शन और ले लेते हैं tan क्यूब x। मन से हमने कोई भी क्वेश्चन बना लिया, चार फलनों का गुणा दिया है। अब क्या करेंगे हम, दोनों तरफ लॉग लेते हैं। ध्यान से देखते जाएं, तो लॉग लेने पर हमें क्या मिलेगा, लॉग y बराबर log sine inverse x, x की power five, e power seven x, tan x का होल क्यूब। हम जानते हैं log m into n क्या होता है, log m plus log n। Log का ये गुणधर्म लगाते हैं, log m into n is log m plus log n। तो यहां पर क्या बन जाएगा, log sine inverse x plus log x की घात पांच। लगाते जाते हैं, देखते जाएं। तो यहां हम लिख देंगे log y बराबर log sine inverse x plus log x की पावर फाइव प्लस log e की power seven x plus log ten x की पावर थ्री। हम अच्छी तरह से जानते हैं log m की पावर n क्या होता है, n log m। Log m की पावर n बराबर n log m। इस गुणधर्म का प्रयोग करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, log y बराबर log sine inverse x plus five log x। अब यहां पर देखिए e की पावर सेवन एक्स है, मैं सेवन एक्स को बाहर ले लेता हूं तो क्या मिल जाएगा, log e e plus log m की power n, n log m, तो यहां लिख देंगे हम थ्री log ten x।
अब गौर से देखें, ये हमारे पास फंक्शन मिल गया। अब हम अगला पार्ट नेक्स्ट पेज पे करते हैं। देखिए ध्यान से, अब यहाँ log y तो लिख देता हूं मैं log y, log y बराबर, या सीधा इसका अवकलन कर देते हैं। Log y का अवकलन क्या हो जाएगा, पहले हम लिख देते हैं log y बराबर log sin inverse x, log y बराबर log sin inverse x plus अगला पार्ट है five log x, five log x plus seven x। अब log e का मान क्या होता है, वन होता है, log e बराबर वन, तो हम क्या लिख देंगे seven x plus three log ten x, three log ten x, ये पार्ट आ गया। एक बार फिर चेक कर लें, log sin inverse x plus five log x plus seven x plus three log ten x, ये पार्ट आ गया। अब हम इसका Differentiation कर लेते हैं, तो one upon y into d y upon d x, log sine inverse x है तो क्या करेंगे, चेन रूल लगा रहे हैं हम लोग, one upon sine inverse x into sine inverse x का अवकलन one upon under root of one minus x square plus five log x, five as it is, log x का अवकलन one upon x, seven x का अवकलन seven plus three log ten x, तो हम क्या लिखेंगे three one upon ten x into sec square x. अब dy by D x बराबर, तो dy upon d x बराबर क्या हो जाएगा, y into one upon sine inverse x under root of one minus x square plus five upon x plus seven plus three sec square x upon tan x. अब y का मान रख देंगे और ये हमारा फाइनल रिजल्ट प्राप्त हो जाएगा। फिर हम लोग चलते हैं नेक्स्ट पार्ट टाइप थ्री, जब हमें तीन या तीन से अधिक फलनों का गुणा तथा भाग दिया हो। देखते जाएं टाइप थ्री, y बराबर अंडर रूट ऑफ या y बराबर three x square minus two की power five sine x power three under root of three minus two x x cube plus seven. ये क्वेश्चन दिया हुआ है, शक्ल से बड़ा भयानक सवाल, और मुझे कह दिया जाए इसका dy by dx ज्ञात कीजिए। ध्यान से देखें, हम लोग लॉग की सहायता से इस भयानक सवाल को बहुत आसान बना देंगे। सबसे पहला काम क्या करेंगे, दोनों तरफ लॉग लेने पर तो क्या मिल जाएगा, लॉग y बराबर लॉग ऑफ ये मिल जाएगा three x square minus two की power five sine x power three upon three minus two x power half, और ये मिल जाएगा एक्स क्यूब प्लस सेवन। अब हम जानते हैं लॉग एम बटा एन क्या होता है, log m minus log n, log m upon n is equal to log m minus log n. तो हमें क्या मिल जाएगा, लॉग वाई बराबर लॉग एम अपॉन एन, तो क्या लिख देंगे, log three x square minus two power five sine x power three minus log three minus two x power half, गुणा में आ जाएगा एक्स क्यूब प्लस सात। अब यहां देखते जाएं, m इंटू एन है, लॉग एम इंटू एन क्या होता है, log m plus log n. तो हम लोग लिख लेते हैं, देखते जाएं, लॉग वाई बराबर, पहले प्रॉपर्टी लिख देते हैं, लॉग एम इंटू एन बराबर एन लॉग एम, और इसी के साथ एक गुणधर्म हम और काम में ले लेते हैं, लॉग एम की घात एन बराबर एन लॉग एम। इन दोनों गुणधर्मों की सहायता से इस पूरे पार्ट को हम सरल कर लेते हैं। देखिए ध्यान से, लॉग वाई लिख देते हैं पहले, तो यहाँ लिख देंगे लॉग वाई बराबर, अब यहाँ पर log three x square minus two की पावर फाइव है, तो मैं दोनों गुणधर्म लगाता हूं तो मुझे क्या मिल जाएगा, सबसे पहले log three x square minus two की power five log three x square minus two की पावर फाइव प्लस दूसरा पार्ट लॉग साइन एक्स की पावर थ्री लॉग साइन एक्स की पावर थ्री माइनस दूसरा वाला पार्ट क्या है, log three minus two x power half, log three minus two x की power half plus log x cube plus seven, log x cube plus seven. अब हम लगा देते हैं log m की पावर n क्या होता है, n log m, तो log y बराबर five log three x square minus two plus three log sine x minus log m की पावर n क्या होता है, n log m, तो ये जाएगा one by two log three minus two x minus log x cube plus seven. Clear? अब हमें Differentiation करना है तो one upon y d y upon d x बराबर five as it is, log three x square minus two है तो one upon three x square minus two into three two जा six x plus three log sine x है तो क्या हो जाएगा one upon sine x into cos x minus one by two log three minus two x है तो हम क्या लिखेंगे one upon three minus two x into three का अवकलन क्या हो जाएगा जीरो, माइनस टू एक्स का अवकलन minus two minus two minus log x cube plus seven, तो log x का अवकलन क्या होता है वन अपॉन एक्स, तो हम क्या लिख देंगे चेन रूल की सहायता से one upon x cube plus seven into three x square. अब हमें dy by D x चाहिए तो dy upon D x बराबर क्या प्राप्त हो जाएगा y into five into six x है तो सिक्स फाइव जा thirty x upon three x square minus two plus three cot x, cos upon sine क्या हो जाएगा कॉट एक्स। अब ये माइनस हाफ है, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, टू से टू कैंसिल, तो one upon three minus two x minus three x square upon x cube plus seven. अब हम यहां पर y का मान रख देंगे और हमें इसका आंसर प्राप्त हो जाएगा। इस प्रकार से हम जब तीन या तीन से अधिक फलनों का गुणा और भाग दिया हो तो उसको आसानी से अटेंड कर सकते हैं। अब एक मजेदार सवाल और मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूं, आपको बहुत अच्छा लगेगा, ध्यान से देखें। यदि मैं आपसे कहूं y बराबर x की पावर sin x plus sine inverse x की पावर में cos x। ये हमने आपको सवाल दे दिया। अब मुझे कहा जाए इसका अवकलन करना है, तो कई बच्चे जल्दबाजी में क्या करते हैं कि सर लॉग ले लेते हैं दोनों तरफ, लॉग y बराबर लॉग ऑफ दिस, गड़बड़ हो जाएगी क्योंकि हम जानते हैं log m plus n is not equal to log m plus log n। इसका मतलब हम सीधे सीधे log नहीं ले सकते। इस टाइप को हम कह देते हैं टाइप फोर। ये जो सवाल है वो सवाल है टाइप फोर का, और बोर्ड परीक्षा में इस तरह का प्रश्न पूछा गया है और उसमें स्टूडेंट जल्दबाजी में गलती कर देते हैं, तो हमें इस चीज का स्पेशली ध्यान रखना है। जब भी कभी ऐसा सवाल हो तो यहां पर हम क्या करेंगे, एक पार्ट को u मान लेंगे और दूसरे पार्ट को v मान लेते हैं। इसको कैसे अटेंड करना है फटाफट आप देखते जाएं। हम लिखेंगे माना x पावर sin x बराबर u तथा sin इनवर्स x की पावर cos x बराबर v मान लिया। एक पार्ट को u मान लिया, दूसरे पार्ट को v मान लिया, तो y बराबर u प्लस v। अब दोनों तरफ अवकलन करने पर क्या मिलेगा, dy upon d x बराबर du upon d x plus dv upon d x। इसको हम कह देते हैं समीकरण नंबर एक। अब हम क्या करते हैं, u बराबर x की पावर sin x, इसको एक अलग प्रश्न की तरह अटेंड कर लेते हैं जैसा हमने टाइप वन में किया था। और जो दूसरा पार्ट है sin इनवर्स x की पावर cos x, इसको भी एक अलग प्रश्न की कर, तरह कर लेते हैं जो कि हमने टाइप वन में किया था। अब जो du by D x और dv by dx के मान आएंगे उनको हम यहां रख देंगे, उत्तर प्राप्त हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला पार्ट u बराबर x की पावर sin x, तो यहां हम लिखते हैं u बराबर x की पावर में sin x, दोनों तरफ log लेने पर log u बराबर log x की पावर sin x। हम जानते हैं log m की पावर n क्या होता है, n log m, तो यहां पर हम क्या लिखेंगे, sin x into log x, ये हो गया log u। तो यहां पर क्या हो जाएगा, one upon u du upon dx is equal to sin x into one upon x plus log x into cos x। तो du upon dx बराबर क्या हो जाएगा, u, और ये हो जाएगा sine x upon x plus log x into cos x. अब हम u का मान रख देते हैं, तो du upon D x बराबर u का मान क्या आ जाएगा, x की पावर में है sin x, और ये मिल गया sin x upon x plus log x into cos x. एक बार फिर ध्यान से समझें, u बराबर x की पावर sin x, दोनों तरफ log लिया तो log u बराबर log x की पावर sin x। अब sin x आ गया तो log x, sin x as it is, log x का अवकलन one upon x plus log x as it is, sin x का अवकलन हो गया cos x। अब du by dx बराबर u into sin x upon x plus log x into cos x। और अब हमने यहाँ पर du by dx का मान निकाल लिया क्योंकि यहाँ पर u का मान रख दिया। इसको मैं कह देता हूं समीकरण नंबर दो। इसी प्रकार से अब हम अगला पार्ट करना चाहेंगे, ध्यान से देखें। अगले पार्ट में v को सॉल्व करते हैं। V किसके बराबर है, sin इनवर्स x की पावर cos x, तो v बराबर sin इनवर्स x की पावर cos x, तो v बराबर sin इनवर्स x की पावर में है cos x। दोनों तरफ log ले लेते हैं तो log v बराबर log sin inverse x, log sin inverse x की पावर में cos x, sin inverse x की पावर में cos x। अब देखिए log m की पावर n क्या होता है, n log m, तो log v बराबर cos x log of sin inverse x, कोई ऐतराज नहीं। अब हम इसका अवकलन कर लेते हैं, यहां पर चेन रूल लग जाएगा तो ये हो जाएगा one upon v dv upon dx is equal to cos x as it is, इसका अवकलन क्या हो जाएगा one upon sine inverse x into one upon under root of one minus x square plus log sine inverse x as it is into cos x का अवकलन माइनस ऑफ sin x। भाई log sine inverse x as it is, cos x का अवकलन हो गया माइनस sin x, तो dv अपॉन dx बराबर v इंटू ये हो जाएगा cos x upon sine inverse x under root of one minus x square plus, अब बीच में ये माइनस से गुणा हो जाएगा तो हम ऐसा लिख सकते हैं minus log sine inverse x into sine x. ये पूरा पूरा पार्ट टाइप वन का ही है। अब हम v का मान रख देते हैं तो dv बटा dx बराबर v की जगह रख देते हैं sine inverse x की पावर में कॉस एक्स होल ब्रैकेट, ये हो जाएगा cos x upon under root of sine inverse x under root of one minus x square minus, आप सब लोग भी एक्टिवली पार्टिसिपेट करते जाएं, ये वाला क्या हो जाएगा log sine inverse x गुणा साइन एक्स। इसको मैं कह देता हूं समीकरण नंबर तीन। अब हमारे पास dv by D x का मान आ गया, du by D x का मान आ चुका है। समीकरण नंबर एक में du by D x और dv by D x के मान रख देंगे और हमें उत्तर प्राप्त हो जाएगा। अब एक बार शुरू से इस सवाल को देख लें। हमें टाइप फोर का सवाल दिया है, y बराबर x की power sin x plus sin inverse x की पावर cos x। सबसे पहला काम हमने क्या किया, दोनों तरफ log लेना गलत है। हम सीधे ही log नहीं ले सकते क्योंकि log m plus n, भाई ये तो m plus n है, log ले लेंगे तो log m plus n बन जाएगा, जो log m plus log n के बराबर नहीं होता। तो इन्हें हमें दो इंडिविजुअल क्वेश्चंस की तरह अटेंड करना पड़ेगा। माना x की पावर sin x बराबर u और sin inverse x की पावर cos x बराबर v, तो y बराबर क्या हो गया u plus v। दो अलग अलग फंक्शंस हो गए। अब दोनों तरफ हमने x के सापेक्ष अवकलन कर दिया, तो dy by D x क्या हो गया, du बटा dx प्लस dv बटा dx। अब हम क्या करते हैं, इस u पार्ट को सॉल्व करते हैं, du बटा dx का मान निकाल लेते हैं। उसी ढंग से v पार्ट को सॉल्व करके dv बटा dx का मान निकाल लेते हैं। तो देखें u बराबर x की पावर sin x, log लिया तो log u बराबर log x की पावर sin x, log m की पावर n, n log m, तो sin x log x। अब one upon u du by d x is equal to sin x into one upon x plus log x into cos x। du by d x बराबर u into sin x upon x plus log x into cos x। u का मान रख दिया, ये हमें समीकरण नंबर दो मिल गया। इसी प्रकार से नेक्स्ट पार्ट है v बराबर sin inverse x की पावर cos x, दोनों तरफ log लिया तो log v बराबर log sin inverse x की power cos x, log v equal to cos x log of sin inverse x, तो one upon v dv by dx equal to cos x into सीधा से इसका अवकलन one upon under root one minus sin inverse x into one upon under root one minus x square plus log sin inverse x into cos x का अवकलन हो गया माइनस का sin x। अब dv upon dx बराबर क्या होगा, v into cos x upon this minus, क्योंकि वो वाला माइनस आगे आ जाएगा, log sin inverse x into sin x। अब हमने v का मान रख दिया। अब हमें क्या करना है, जो समीकरण दो और तीन में मान मिले थे उन्हें समीकरण नंबर एक में रखना है, वही हमारा आंसर होगा। क्लियर? मेरे ख्याल से ये सभी कॉन्सेप्ट्स आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब आप इन सभी का अभ्यास कर लें और ये चारों टाइप्स दिमाग में अच्छे से सेट कर लें, ताकि हम जो नेक्स्ट बार में जो प्रैक्टिस करें उन्हें सवालों को आप अच्छे से अटेंड कर सकें। मैं आपकी एक्सरसाइज के क्वेश्चंस भी कराऊंगा, जो बुक के एक्सरसाइज के क्वेश्चंस हैं उन्हें भी हम अच्छे से अटेंड करेंगे। अब आपकी जिम्मेदारी क्या है, अच्छे से पढ़ाई करें और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को SUBSCRIBE करें और बेल आइकन को क्लिक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें ताकि उन्हें भी इसका फायदा मिल सके। Thank you very much.
SUBSCRIBE करें हमारा Apex Classes Edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex Classes Edutech, subscribe now.